हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं अरविंद आप सभी साथियों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चेते परिवार arvind sir science में। दोस्तों आज की क्लास जो होगी वो बेसिकली होगी किसकी? केमिस्ट्री की, ठीक है। किसकी होगी? क्लास केमिस्ट्री की होगी। और दोस्तों आपको पता है हमारा स्टार्ट हो चुका है संकल्प बैच, तो आप लोग इस संकल्प बैच से जुड़ जाइए, ठीक है, जो कि सारी क्लासेस आपको यूट्यूब पर ही होनी है, ठीक है। किस पर होनी है? यूट्यूब पर ही होनी है। अब दोस्तों एक बात को समझो कि ये जो क्लास है, मैंने बताया था आपको कि ये जितनी भी क्लासेस होंगी कुल मिलाकर जो हमारा बैच है वो 2023 के बोर्ड एग्जाम को लेकर के पूरी तरीके से डेडिकेटेड है। तो अगर आपको 2023 में बोर्ड का एग्जाम देना है, चाहे आप क्लास टेंथ में हो, ठीक है, और चाहे आप ट्वेल्थ में हो, और या फिर अगर आप इलेवेंथ में भी हैं, तो इन तीनों ही क्लास के लिए, ठीक है, तीनों ही क्लास के लिए संकल्प बैच के थ्रू मैंने आपके लिए सारी क्लासेस प्रोवाइड करने के बारे में सोचा है, तो आप लोग इस बैच से जुड़ जाइए, ठीक है। करना क्या है यार, चैनल को सब्सक्राइब करना है, सारी क्लासेस फ्री ऑफ कॉस्ट रहेंगी, यूट्यूब पर ही होंगी, तो आप लोग इनको जरूर देखिए, ठीक है। तो आज की जो हमारी क्लास है क्लास ट्वेल्थ की है, ठीक है, class twelfth first chapter, chapter first होगी केमिस्ट्री का, ठीक है। तो इसमें जो हमारा चैप्टर पहला है जिसका नाम क्या है, solid state, ठीक है, तो ठोस अवस्था। तो इसके बारे में आज हम लोग इसका इंट्रो देखेंगे, ठीक है, इसका introduction देखेंगे इस चैप्टर के बारे में, और बाकी जो चीजें होंगी हम आगे की क्लास में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं कि द्रव्य, ठीक है, द्रव्य क्या होता है। तो जो हमारा द्रव्य होता है, ठीक है, जो द्रव्य है हमारा, मतलब कहने का मतलब क्या है कि संपूर्ण ब्रह्मांड जो होता है वो द्रव्य से बना है। द्रव्य ब्रह्मांड का निर्माण करने वाला कारक है, जबकि जो ऊर्जा है इसकी क्रियाओं को संचालित करने वाला कारक है। कहने का मतलब क्या है कि जो हमारा पूरा यूनिवर्स बना है, ठीक है, पूरा यूनिवर्स जो हमारा बना है, पूरा ब्रह्मांड जो हमारा बना है, वो किससे मिलकर के बना है? द्रव्य और ऊर्जा से। किससे मिलकर बना दोस्तों? द्रव्य और ऊर्जा से मिलकर के बना है। कहने का मतलब जो द्रव्य होता है ब्रह्मांड का निर्माण करने वाला कारक होता है, और ऊर्जा इसकी क्रियाओं को संचालित करने वाला कारक होता है। समझे बात को? अब कहने का मतलब क्या है कि ब्रह्मांड में हमारी जितनी भी चीजें आती है उसको हम द्रव्य के अंतर्गत अंतर्गत रखते हैं। तो अब देखिए जो हमारा द्रव्य है उसको कितने पार्ट्स में लोग डिवाइड किए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बात को समझिए, जो द्रव्य है उसको हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, एक दृढ़ में और एक तरल में, ठीक है, एक दृढ़ में और एक तरल में डिवाइड किया है। दृढ़ का मतलब क्या होती है और तरल का मतलब क्या होती है। तो दृढ़ का मतलब होता है दोस्तों कि ऐसी चीजें जिसके अणुओं की जो गति होती है, कंपन उसमें जो होता है वो तो होता रहता है, लेकिन वो फ्लो नहीं होता। कहने का मतलब वो बहता नहीं है। लेकिन जो तरल होता है ये क्या होता है, इनके अणुओं की गति के साथ साथ ये बहते भी हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए बात करें तो जितनी भी ठोस चीजें होती हैं, ठीक है, जितने भी ठोस पदार्थ होते हैं वो सब किसके अंतर्गत आते हैं? दृढ़ के।
लेकिन अब बात करते हैं तरल। तरल का मतलब क्या होता है? ऐसी चीजें जो बहती हो, ठीक है, जो चीजें बहती हो उनको क्या बोला जाता है? तरल। तो भाई आपका द्रव वाली चीजें भी जितनी होती है वो सब भी बहती हैं और गैस तो आपकी बहती है। तो द्रव के जैसे पानी भी हो गया, कोई भी लिक्विड वाली चीजें होती हैं वो सब आपकी क्या होती है? बहती है, और जो गैस है वो भी आपकी बहती है। तो ओवरऑल कहने का मतलब क्या है कि जो द्रव्य होता है आपका दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया, एक दृढ़ में और एक तरल में। दृढ़ के अंतर्गत आपका ठोस आता है और तरल के अंतर्गत आपके क्या आता है? द्रव आता है और गैस आता है। आई होप इतनी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। चलिए दोस्तों अब इसको आगे समझते हैं। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखने का प्रयास कीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या है, ये जो आपको देख रहे हैं ये गैसीय अणु है, ठीक है। ये कैसी अणु है? गैसीय अणु। कहने का मतलब जो आपको दिख रहा है ये गैसीय अवस्था है, ठीक है। एक ऐसी अवस्था है, गैसीय अवस्था है, और यहाँ पर मैंने देखा द्रव अवस्था है, ये solid state मतलब ठोस अवस्था। अब यहाँ पर बात समझिए कि जो आपकी गैसीय अवस्था होती है, किसी पदार्थ की जो गैसीय अवस्था होती है उसके अंतरा अणुक बल, मतलब उनके कणों के बीच में जो बल लगता है, ठीक है, इनके कणों के बीच में बल लगता है वो बहुत ही क्षीण होता है, बहुत ही दुर्बल होता है। तो इनके बीच जो दुर्बल आकर्षण बल होता है इसकी वजह से इस इनके अणु क्या होते हैं, दूर दूर होते हैं, इनके कण जो होते हैं दूर दूर होते हैं। कहने का मतलब क्या है, जो आपकी गैसीय अवस्था होती है इनमें अंतरा अणुक बल बहुत कम लगता है, जिसकी वजह से इनके अणु दूर दूर तक फैले हुए होते हैं। बात समझ में आई? अब बात करते हैं द्रव अवस्था की। तो द्रव अवस्था के अणु भी दूर होते हैं लेकिन इसकी तुलना में कम होते हैं। कहने का मतलब क्या है कि गैसीय अवस्था में जो इनके अणु होते हैं वो ज्यादा दूर दूर होते हैं, लेकिन द्रव में इससे कम होते हैं, मतलब इसकी तुलना में कम होते हैं। कम होने का मतलब क्या है, पास पास में होते हैं। इनके अणुओं के बीच में जो डिस्टेंस होती है वो कम होती है। इसका मतलब द्रव में जो होता है वो गैस की अपेक्षा अंतरा अणुक बल ज्यादा लगता है, मतलब इनके अणुओं के बीच में जो बल होता है, आकर्षण बल होता है, वो ज्यादा होता है किसमें, द्रव में। अब बात करते हैं ठोस में, तो दोस्तों ठोस में अंतरा अणुक बल बहुत ज्यादा होता है। अंतरा अणुक बल बहुत ज्यादा होता है। किसकी बात कर रहा हूं मैं, अंतरा अणुक बल की, ठीक है। अंतरा अणुक बल मतलब इन कणों के बीच में लगने वाला जो बल होता है, ठीक है, इनके अणुओं के बीच में, इनके घटक अणुओं के बीच में जो लगने वाला बल होता है वो क्या होता है, अंतराणुक बल। अब बात करते हैं ठोस की, तो ठोस में जो इनके अंतराणुक बल होते हैं बहुत ही ज्यादा क्या होते हैं, प्रबल होते हैं। अब यहाँ पर देखिए ठोस अवस्था इनमें क्या होता है, प्रबल आकर्षण बल होता है, मतलब इनके अणुओं के बीच में जो बल होता है वो बहुत तेजी से लगता है, आपस में एक दूसरे को बांध करके रखते हैं, जिसकी वजह से फ्लो नहीं होता, बहता नहीं। मतलब क्या है, कहने का मतलब क्या है कि अगर मैं दिखाऊं आपको इस तरीके से, ठीक है, सॉलिड का यहाँ पर इसके अणु, तो इसमें आपस में एक दूसरे से बिल्कुल सटे हुए होते हैं, बिल्कुल एक दूसरे से चिपके हुए होते हैं। बातें समझ में आ रही है, बिल्कुल क्या होते हैं, एक दूसरे से चिपके होते हैं। तो इनके बीच में जो आकर्षण बल होता है वो बहुत ज्यादा है होता है, ठीक है। अंतराणुक बल होता क्या होता है, बहुत ज्यादा होता है। तो आपने देखा जो गैसीय अवस्था होती है इनके अंतराणुक बल जो होते हैं क्या होते हैं, वो बहुत क्या होते हैं, बहुत कम होता है, लेकिन द्रव में उससे ज्यादा और ठोस में सबसे ज्यादा, ठीक है। तो इसीलिए क्या होता है, आपका जो गैस होता है बहता है, द्रव भी बहता है, लेकिन ठोस आपका नहीं बहता। हाँ, ये बात अलग है कि इनके जो आ, क्या बोलते हैं, जो आपके ठोस जितने भी ठोस मटेरियल्स होते हैं उनमें क्या होता है, उनके अणुओं की गति, अणुओं में क्या होता है, अंदर कंपन होता रहता है, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान देना है। तो दोस्तों ये इतनी बातें थी, इसमें ज्यादा चीजें मैं डिस्कस नहीं करूंगा, ठीक है। ये कुल मिला के आपकी एक introduction क्लास थी, ठीक है, पहले चैप्टर की, ठीक है, केमिस्ट्री के पहले चैप्टर की, मतलब solid state ठोस अवस्था की पहली क्लास थी, जिसमें मैंने थोड़ी बहुत बातें आपसे चर्चा की। तो दोस्तों आगे की क्लासेस में हम लोग हर टॉपिक के बारे में अच्छे से एनालिसिस करेंगे, अच्छे से डिस्कस करेंगे और सारी वीडियोस आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो आप लोग क्लास को प्रॉपर में देखते रहिए और शेयर भी कीजिएगा, ठीक है। तो ये संकल्प बैच यार सच बता रहा हूं आपसे, देख लेना आप, कहने का मतलब जितनी भी क्लासेस मैं करवाऊं सारी क्लासेस आप देख लेना। आप क्या करोगे, सच बता रहा हूं, बोर्ड एग्जाम में आप झंडे गाड़ के आ जाओगे, रियली बता रहा हूं। अब पहले क्या बोलूं, आप लोग क्लास को पूरा देखिएगा, ठीक है, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगली क्लास में। यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। वीडियो पसंद आई तो लाइक भी कर देना, ना पसंद है तो डिसलाइक कर देना। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.